Hello दोस्तों, कैसी है हमारी Prakritik Gaon की फैमिली? आप सभी को प्यार भरा नमस्कार। दोस्तों, बहुत से लोग जो है मछली पालन करना चाहते हैं, लेकिन कुछ ऐसी गलतियाँ कर देते हैं जिसकी वजह से उनका जो है मछली पालन का बिजनेस फ्लॉप हो जाता है। करते क्या हैं, शुरुआती के साल में जो है कुछ ऐसी मिस्टेक कर देते हैं हमारी Fish farming में, जिसकी वजह से उनको जो है असफलता मिलती है और जिसकी वजह से उनको लगने लगता है कि ये बिजनेस बहुत बेकार होता है। तो दोस्तों, वो कौन-कौन से common Mistakes हैं जो मैक्सिमम जितने भी किसान फेलियर्स हुए हैं वो मैक्सिमम लोग यही मिस्टेक करते हैं। वो कौन से कॉमन मिस्टेक हैं, आज इसके बारे में मैं डिस्कस करने वाला हूं। दोस्तों, बिना टाइम व्यतीत के टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला जो है पॉइंट क्या है कि मछली का चुनाव। वो लोग जो है मछली का चुनाव गलत करते हैं। कुछ लोग क्या करते हैं कि जो है तालाब खुदवा दिए, उसमें उनको पता नहीं है कि कौन सी मछली का डालना चाहिए और इस तालाब के हिसाब से किस मछली का पालन करना चाहिए। लोग क्या करेंगे, छोटे से तालाब में आईएमसी मछलियों को डाल देंगे, मतलब आईएमसी मतलब रोहू, कतला, मृगल। तो अगर उनको डाल देंगे तो उनकी बढ़वार अच्छे से होती नहीं है। नतीजा क्या आता है कि उनको फेलियर जो है होने लगता है जब वो हार्वेस्टिंग के समय होता है। तो तो आपको तालाब के हिसाब से मछली का पालन करना है। अगर आपका तालाब छोटा है तो उसमें हाई डेंसिटी की मछलियाँ जैसे प्यासी हो गई, रूपचंदा हो गई, तो इन सब मछलियों का आपको पालन करना है। अगर आपका तालाब बड़ा है तब आप उसमें आईएमसी मछली का पालन कर, तो आपको ये जो है पता होना चाहिए। और यही लोग मैक्सिमम मिस्टेक करते हैं कि आपको तालाब के हिसाब से जो है मछली का पालन का चुनाव करना है। दूसरी चीज़, दूसरा सबसे common Mistakes क्या है कि लोग बिना मार्केट में गए, ठीक है, मछली का चुनाव कर लेते हैं। अपने लोकल एरिया में लोग जाते नहीं हैं और इंटरनेट पर देख लेंगे कि ये मछली चार सौ रुपया किलो बिकती है, पाँच सौ रुपया किलो बिकती है, अब उसी का पालन जो है वो स्टार्ट करना शुरू कर देंगे। जबकि वो उनको ये नहीं पता होता कि हमारे लोकल मार्केट के हिसाब से ही हमको मछली का पालन करना है, वही हमको हमेशा साथ देने वाला है। वरना पालन तो कर लेंगे लेकिन जब सेल करने का समय आएगा तो जो है काफ़ी परेशानी होगी और आप जो है मछली पालन छोड़ देंगे। तो ये सब कॉमन मिस्टेक हैं दोस्तों। तो आप अपने लोकल मार्केट में आपको जाना है, देखना है और तभी जो है मछली का चुनाव करना है। कहीं इंटरनेट पर देख करके कि ये पाँच सौ रुपया बिकती है, छः सौ रुपया बिकती है, तो ऐसे नहीं पालन करना है। और यही लोग कॉमन मिस्टेक करते हैं हमारी Fish farming में। अगली चीज़ क्या है, उनको फीडिंग मैनेजमेंट जो है बिल्कुल उनका गड़बड़ होता है। दोस्तों, फीडिंग मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होता है हमारी Fish farming में, और लोग अधिकतर लोग मिस्टेक करते हैं। वो क्या करेंगे कि पैसे की लालच में देखते हैं कि जो सबसे सस्ता फीड है वही हम जो है अपनी मछलियों को खिला दें, किसी तरह बड़ा हो जाए, क्योंकि बहुत पैसा लग रहा है।
दोस्तों, आपको इन्वेस्टमेंट तो करनी ही होगी। अगर आप खेती ही कर रहे हैं धान और गेहूं की, तो आप उसमें ढेर तरह के रासायनिक उर्वरक तो उनको देना, कीटनाशक दवाइयाँ उनको तो देना ही पड़ता है। तो उसी हिसाब से आप एक बिजनेस कर रहे हैं तो आपको इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, तभी आप पैसा कमाएंगे। तो फीडिंग मैनेजमेंट में लोग क्या करते हैं, उनको ये भी नहीं पता होता कुछ लोगों को कि कौन सी मछलियों को कितने एम एम का दाना खिलाना चाहिए, और कुछ लोगों को ये भी नहीं पता होता कि कौन सी प्रोटीन का दाना खिलाना चाहिए। वो छोटा ही दाना चला रहे हैं पूरा आखिरी तक। तो ये फीडिंग मैनेजमेंट जो है अगर सही नहीं होता है, उसके हिसाब से भी लोग फेलियर हो जाते हैं और उनको यही नहीं पता होता कि हम जब दाना खिलाएंगे तभी मछली की बढ़वार होगी, अगर दाना नहीं खिलाएंगे तो हम जो है फेल हो जाएंगे इस इंडस्ट्री में। तो एक common Mistakes हैं, आपको जो है फीडिंग मैनेजमेंट का बहुत ही नॉलेज होना चाहिए, तभी आप जो है सफल हो पाएंगे मछली पालन में। अगला जो है कॉमन मिस्टेक लोग क्या करते हैं, Nursary talab नहीं बनाते। पता चलता है भैया पाँच एकड़ दस एकड़ में Fish farming कर रहे हैं, लेकिन मछली में जो है Nursary talab नहीं बनाया है। दोस्तों, Nursary talab के बहुत ज़्यादा एडवांटेज है। Nursary talab बनाने से फ़ायदा क्या होता है, सबसे पहले आपका जो है बचत तो होती ही होती है बच्चों के जो है जो जितने भी बच्चे मिलते हैं उनकी कीमत में। उसके साथ साथ ये भी होता है कि जैसे आपको सपोज करिए कि पंद्रह हज़ार बच्चा चाहिए, तो अगर आप डायरेक्ट अपने ग्रो आउट तालाब में मार्केट से पंद्रह हज़ार बच्चा खरीद के डाल देते हैं तो होता क्या है कि वो जो हैचरी वाले होते हैं वो आपको एग्जैक्ट पंद्रह हज़ार जाएंगे, लेकिन वो देंगे नहीं, आपसे चीटिंग कर लेंगे। तो पता चलेगा पंद्रह हज़ार लेने गए, दस हज़ार बच्चे आपको मिले। अब आप दाना खिला रहे हैं पंद्रह हज़ार के हिसाब से, तो आप जो का पाँच हज़ार बच्चों का दाना जो है वेस्ट जा रहा है और हार्वेस्टिंग के समय भी आपको जो है दस ही हज़ार बच्चे, तो इसमें काफ़ी नुकसान हो जाता है। और अगर आपके पास Nursary talab है तो आप वहाँ से लेकर के आइए बाज़ार से, Nursary talab में बच्चों को डालिए और उसके बाद जो है आप उसमें से गिन करके अपने ग्रो आउट तालाब में डालिए। और अगर किसी को एक साल में मल्टीपल कल्चर करना है तो उसके लिए भी Nursary talab सही होता है कि आप जब तक आपके ग्रो आउट तालाब में बच्चे बढ़ रहे हैं तब तक आपके Nursary talab में भी बच्चे बड़े हो रहे हैं। जैसे कि आप, आपकी मछली सेल हुई, तुरंत हमने उस तालाब में डाल करके कल्चर स्टार्ट कर दिया। तो Nursary talab लोग नहीं बनाते। हाँ, जिनकी छोटी एरिया है, जिनको आधा एकड़ एक एकड़ में farming करें, उनके लिए Nursary talab बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। अगर आप दो एकड़ से ऊपर कर रहे हैं तो आप Nursary talab ज़रूर बनाइए। अगली चीज़, बायो सिक्योरिटी नहीं रखते लोग। बायो सिक्योरिटी का मतलब लोग क्या करते हैं, आंख बंद करके जो है ले आते हैं मछली और जो है तालाब में डाल देते हैं। उनको ये नहीं पता होता कि हमको इस मछली को सांप भी खा सकते हैं, कौवा भी खा सकते हैं, चि-, मतलब चिड़िया भी खा सकती हैं, उनको ये पता ही नहीं होता दोस्तों। इसीलिए हम लोग को एंटी बर्ड नेट लगवाते हैं दोस्तों, और अपने तालाब के किनारे किनारे पूरा जो है जो है मेड़ा बनवाते हैं और ऊंचाई ऊंचाई तक जो है पूरा हम लोग कवर करवाते हैं ताकि उसमें से सांप ना घुसें और कोई चिड़िया ना घुसे। ये बहुत ज़रूरी है। आप ऐसा मत सोचिए कि जो है ये चिड़िया नहीं खाती हैं। दोस्तों ऐसी ऐसी चिड़िया हैं जो आपके जो है सब साल में कम से कम दस दस हज़ार बच्चे खा जाएंगे, ऐसी चिड़िया हैं। इसीलिए आपको जो है बायो सिक्योरिटी का ज़रूर आपको ज्ञान होना चाहिए और तभी आप जो है Fish farming में जो है दोस्तों सफल हो पाएंगे। तो ये common mistakes हैं जो मैक्सिमम लोग करते हैं। और दोस्तों अगर आप इन चीज़ों को ध्यान देंगे तो आप उम्मीद रखिए और हमारा विश्वास रखिए कि मछली पालन का व्यवसाय जो है आपकी खेती से बहुत ज़्यादा परसेंट आपको मुनाफा देने वाला है। बहुत बहुत धन्यवाद। बने रहे हमारे चैनल Prakritik Gaon पर, ऐसे ढेर सारे टिप्स हम बताते रहेंगे। अगर आप नए हों तो हमसे जुड़ना मत भूलिएगा ताकि हमारा परिवार और बड़ा हो सके और लोग अपना एक्सपीरियंस शेयर कर सकें और और जो है ढेर सारी जानकारियाँ आपको मिल सकें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।